कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या है?
एक परिमेय संख्या है है सर।
शून्य परिमेय संख्या है?
यस।
है अच्छा ठीक है। क्या इसे आप p बटा q के रूप में लिख सकते हैं?
क्या इसे आप एस एस जहाँ पी बटा हाँ
लिख सकते हैं। जहाँ p और q पूर्णांक है और q बराबर नहीं है ज़ीरो।
नहीं है।
Q तो ज़ीरो नहीं होना चाहिए। अगर q ज़ीरो हो गया तो वो तो परिमेय संख्या होगा ही होगा ही नहीं।
जी सर। ये नहीं। जी।
तो बोलेंगे हाँ लिख सकते हैं ना। सबसे पहले तो हमें हल लिखना है।
हल।
हल लिखना तो बउआ नहीं भूलना है हमें किसी भी सूरत पर, ठीक है। बोलेंगे आ, ए, क्या शून्य एक परिमेय संख्या है?
खेत में हल चलाओगे तब ना चलेगा।
तो बोलेंगे ऐ, हाँ
हाँ।
शून्य एक
परिमेय संख्या है।
परिमेय
संख्या है। शून्य एक परिमेय संख्या।
परिमेय संख्या है। ठीक है। शून्य को हम लोग शून्य बराबर शून्य बटा एक दो तीन चार कुछ भी लिख सकते हैं, मान के चलते हैं यहाँ एक लिख दिए तो ये क्या हो गया, p बटा q के रूप में हो गया।
एक लिख। परिमेय। क्यों? जी सर।
और यहाँ क्या है, ये q जो है ज़ीरो नहीं है, q ज़ीरो है क्या?
नहीं है। नहीं।
<clears throat> नहीं है, कोई दिक्कत? <clears throat> यहाँ तक भी हम लोग इसको छोड़ सकते हैं,
इससे आगे इससे आगे।
कोई दिक्कत? और आगे क्या करना है, हो गया। या इसको अगर आगे थोड़ा बढ़ा देंगे तो यहाँ लिख सकते हैं,
अतः या
यहाँ p बराबर ज़ीरो q बराबर एक, ठीक है, तथा ये जो q है बराबर ज़ीरो नहीं है, ठीक है, अतः शून्य एक
परिमेय संख्या है।
परिमेय संख्या है, लिख लेंगे, ठीक है, बस हो गया। अब आगे लिखने की जरूरत है ही नहीं। पूछ लिया कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या? हाँ भाई है। क्या आप इसे p बटा q के रूप में लिख सकते हैं? हाँ लिख सकते हैं, लिख के दिखा दिया, है कि नहीं?
जी सर।
<clears throat> इसको चाहे तो हम लोग ज़ीरो बटा दो भी लिख सकते थे, ज़ीरो बटा पांच भी लिख सकते थे, लिखेंगे तो वो ज़ीरो ही ना हो जाएगा। चलो तो इस तरह से पहला नंबर भी हम लोग का बनकर तैयार हो गया।
तैयार।
उतार लो।